हार्ड वर्क तो ज़रूरी है ही, लेकिन स्मार्ट वर्क उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है, है कि नहीं? अब जैसे यहीं पे देख लीजिए, यहाँ पे कर रहा है इसका curved surface area, तो curved surface area is equal to your 176 centimetre square. तो फॉर्मूला कौन याद करेगा? हम। सी एस ए दिया हुआ है, होता है 2 pi r h is equal to your 176 centimetre square. और क्या दिया हुआ है इसका? दिया हुआ है वॉल्यूम दिया हुआ है। वॉल्यूम क्या बोल रहा है आपका? वॉल्यूम दिया हुआ है 1232 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि वॉल्यूम का फॉर्मूला कौन याद करेगा? हम याद करेंगे 1232। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? होता है आपका pi r square h, this is equal to your 1232 centimetre cube. बेहतरीन ढंग से इसको सॉल्व करेंगे। ये हो गया आर, ये हो गया आपका एच। अब करना क्या है? Find the height of the cylinder. तो हाइट ऑफ the cylinder के लिए पहले रेडियस तो निकल जाए, डायरेक्ट एच तो नहीं निकलेगा। तो एक काम करते हैं, जरा सा इसको डिवाइड कर देते हैं, यहीं पे डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जब यहीं पे डिवाइड करेंगे तो कुछ कैंसिल होगा, देखते हैं आपका पाई पाई कैंसिल हो गया, ऊपर में एक आर और नीचे में एक आर भी कैंसिल, एच और एच भी कैंसिल हो गया, ठीक है। बचा क्या? यहाँ बचा आपका टू बाई आर बचा। Two by r is equal to, आप इसको सॉल्व कीजिएगा ना, तो देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर क्यूब में से सेंटीमीटर स्क्वायर जाएगा तो सेंटीमीटर बचेगा। और फिर 176 और 1232 को धीरे धीरे करके तोड़ेंगे, ठीक है। तो धीरे धीरे तोड़ने पर मिलेगा आपको वन बाई सेवन मिलेगा, ठीक। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए ना, तो r into one r, therefore r will be equal to your two seven are fourteen centimetre, यानी हमारा आर निकल गया। मांगा क्या था? हाइट मांगा था। तो जब हाइट मांगा था आपका, तो इन that case दोनों फॉर्मूला में से किसी एक फॉर्मूला को पकड़ेंगे। तो किसी एक फॉर्मूला को पकड़ने का मतलब है आसान वाला फॉर्मूला पकड़ेंगे ना जी। Two pi r h is equal to कितना दिया हुआ है? 176 सेंटीमीटर। चलिए, यानी कि एच का वैल्यू निकालना है ना, तो एच का वैल्यू निकालने के लिए 176 डिवाइडेड बाय 2 पाई आर, ठीक, मतलब 176 by two pi r, two times twenty two by seven, नीचे वाला सेवन चला जाएगा ऊपर, और into r, r is your fourteen. अब कुछ नहीं, अब हम कैंसिल क्या करेंगे और करेंगे क्या, देखिए तो seven two times fourteen, eleven two times, eleven one times, six times, ठीक। अब ये हो गया आपका टू, टू ज़ार फोर, टू ज़ार एट, तो एट टू टाइम्स सिक्सटीन, मतलब your h is equal to two centimetre. निकल गया ना बेहतरीन ढंग से, ठीक है। फिर मिलते हैं, till then do like, subscribe and share it among your friends. Thank you so much for learning.